चलो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ आप लोगों का कितना हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। Write the coefficient of x square in each of the following. First number, इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है?
ए।
सेकंड क्या है एक्स स्क्वायर का coefficient?
Root two.
Palak, number three का आप बताओ।
हाँ sir. Sir five plus one.
आ, नहीं, गलत जवाब है। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है माइनस फाइव, नेगेटिव नंबर है, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो आपको माइनस फाइव बोलना पड़ेगा, प्लस फाइव नहीं। आपने फाइव बोला तो इसका मतलब है प्लस फाइव बोला है, लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ माइनस फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है। ओके, अच्छा नंबर थ्री एक्स क्यूब का बताना है, ठीक है। तो Piyush number one,
Yes sir. Sir five.
okay Palak number two,
Two by five.
two by five, ठीक है, इसका फाइव था। आ, अदिति
हाँ sir.
Number three
Root five.
Root five, ठीक है। अब इसका कैसे करेंगे, इसमें तो एक्स क्यूब नहीं है, क्या करें? हम्म,
Sir simplify.
Sir पहले मल्टीप्लाई करेगा।
ओके, मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री एक्स के साथ पहले मल्टीप्लाई करते हैं, three x into x square हो जाएगा थ्री एक्स क्यूब, फिर three x into five x हो जाएगा fifteen x square, three x into minus one हो जाएगा माइनस थ्री एक्स। अच्छा, उस केस minus four into x square minus four x square minus four into plus five x, तो माइनस ट्वेंटी एक्स है ना, minus four into five x minus twenty x, minus four into minus one plus four. यहाँ पे लाइक टर्म्स है, थ्री एक्स स्क्वायर, स्क्वायर नहीं सॉरी ये क्यूब है, क्यूब। अच्छा, इसका लाइक टर्म ये है, तो दोनों मिलके कितने हो जाएँगे, प्लस फिफ्टीन और माइनस फोर, प्लस फिफ्टीन और minus four plus eleven x square. इसका like term minus three x का like term minus twenty x, दोनों मिलके हो जाएँगे minus twenty three x. Same sign है, जब भी सेम साइन होंगे तो आप ऐड करोगे, एंड प्लस फोर लास्ट में।
ठीक है, अब पलक बताओ एक्स क्यूब का coefficient okay Satyajit Satyajit
Sir three.
three okay तो इसका कोफिशिएंट है थ्री अच्छा उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे पूछा है write the coefficient of y in the expansion of this तो आप लोग खुद एक्सपांड करो इसे एक्सपांड करके बताओ कितने आ रहे हैं।
Sir minus ten.
Minus ten okay देखते हैं एक बार। Five square minus two into five into y plus y square ये है ना formula a square minus two a b plus b square so twenty five minus ten y plus y square तो coefficient of y is minus ten तो जवाब है माइनस टेन ठीक है, उसके बाद Aditi question number four write the degree of each of the following polynomial okay degree निकालना है हमें तो फ़र्स्ट वाला बताओ।
Yes sir.
Sir three x to the power four या फोर फोर
सवाल है राइट द डिग्री मैं डिग्री के बारे में फिर से बता देता हूँ।
oh sorry five five highest power
डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर इसमें हाईएस्ट पावर देखो इसमें x नहीं है तो पावर ज़ीरो इसमें x में पावर फोर है और इसमें x में पावर फाइव है।
five
तो डिग्री का मतलब हाईएस्ट पावर तो हाईएस्ट पावर यहाँ फाइव है।
five
ओके पीयूष
हाँ सर।
सेकंड वाला आप बताओ। Write the degree of the following बोलो।
Sir eight.
एट ठीक है। सत्यजीत नंबर थ्री बताओ।
Sir zero.
ज़ीरो क्योंकि अगर हम वेरिएबल इसमें लगाएँगे तो उस पर ज़ीरो लगाना पड़ेगा। तो इसमें zero degree of the polynomial zero. Palak, आप नंबर फोर का बताओ। पलक
Sir one
वन नहीं। इसमें वेरिएबल अगर लगाओगे तो पावर क्या लगाओगे?
zero.
Direct field link भेजो।
अच्छा
इसमें अगर आप वेरिएबल को लगाओगे, थ्री में कोई वेरिएबल तो था नहीं ना। अगर हम वेरिएबल लगाना चाहे तो उस वेरिएबल में पावर क्या लगाए?
सर वन
गलत जवाब है। इसे कौन सा पॉलिनोमियल बोलते हैं ये बताओ। ये कौन सा पॉलिनोमियल है?
हमने यहाँ पर बहुत सारे पॉलिनोमियल पढ़े थे ना। ये देखो type of polynomial zero polynomial non zero constant polynomial linear polynomial quadratic cubic biquadratic बहुत सारे पॉलिनोमियल हमने पढ़े। तो ये जो पॉलिनोमियल था, ये इनमें से कौन सा पॉलिनोमियल था? थ्री ये थ्री है।
Sir, non zero.
Non zero constant polynomial का डिग्री कितना होता है? हम्म?
Uh, one. It's a zero zero.
अगर हम इसमें वेरिएबल लगाएँगे, देखो इसके साथ अगर हमें कुछ मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई कुछ ऐसा करना है जिससे ये थ्री थ्री ही बना रहे तो वो है वन। थ्री में अगर हम वन मल्टीप्लाई करेंगे, वो थ्री ही रहेगा। तो फिर वन के बराबर कौन सा वेरिएबल है? मतलब कौन सा वेरिएबल डालने पर वो वन ही होता है? बताओ। X to the power zero क्योंकि x to the power zero one होता है। किसी भी बेस के ऊपर पावर ज़ीरो होने पर वन होता है। क्या हुआ पलक? समझ में आया?
हाँ सर।
तो यहाँ अगर थ्री के साथ कुछ मल्टीप्लाई करना है अपने मर्ज़ी से तो वन मल्टीप्लाई करना है। और अगर वेरिएबल करना तो वेरिएबल भी ऐसा करना है जिसका वैल्यू वन हो तो वो है x to the power zero तो इसमें पावर ज़ीरो है। ओके पावर इसमें ज़ीरो है तो इसका डिग्री होगा ज़ीरो अच्छा उसके बाद अदिति। नहीं, अदिति से नहीं, अदिति से नहीं, पीयूष बताओ। पीयूष बताओ।
हाँ सर।
Yes sir.
पीयूष बताओ, इसका degree number five one Aditi number six
कौन सा? Sir one.
हाँ सर एक minute. Number sir not not define definite.
ये Not define क्यों? ये कौन सा पॉलिनोमियल है?
Sir zero polynomial है।
हाँ ये ज़ीरो पॉलिनोमियल है। अगर ज़ीरो पॉलिनोमियल होता है तो हम उसमें x to the power n लगाते हैं और n का वैल्यू कुछ भी हो सकता है दैट्स वाई नॉट डिफाइन ठीक है? नॉट डिफाइन तो आप लोग को ये दो पॉलिनोमियल थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा पलक, आपको स्पेशली याद रखना पड़ेगा। जो नॉन ज़ीरो कांस्टेंट पॉलिनोमियल होता है, उसका डिग्री ज़ीरो होता है और जो ज़ीरो पॉलिनोमियल होता है, उसका नॉट डिफाइन होता है। ये दो बातें आप लोग याद रखो, नहीं तो बहुत कंफ्यूजन होगा फिर बाद में। ठीक है? जवाब नहीं दे पाओगे। अच्छा उसके बाद आ, Satyajit question number five find the degree of the polynomial ये आपका पॉलिनोमियल है।
Sir four.
क्या बोल रहे हो? पलक बताओ।
Sir four.
पलक पलक, आप बताओ।
Sir five.
हम्म ये वही ना बात। अदिति?
Sir five.
Five हाँ। पीयूष?
Sir six.
Six तो है ही नहीं इसमें। <laughs> सिक्स कहाँ पर दिखाई दिया तुमको पावर? हाँ?
Sir five five.
भाई अच्छा सुनो। यहाँ पे यहाँ पे हमने डिग्री पढ़ा था, ठीक है?
Question number six पे पहुँच गया।
ये जो स्टेटमेंट है ना, डिग्री डिग्री का मतलब होता है highest power of the variable. लेकिन एक बात बताऊँ, ये यहाँ देखो, ये बहुत सारे पॉलिनोमियल मैंने इधर लिखे हुए हैं, ठीक है? पहला वाला ज़ीरो पॉलिनोमियल, इसका पावर जो होता है वो x to the power n होता है, तो एन होने से not define, क्योंकि एन का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, तो वो आप नहीं बता सकते हो सबसे बड़ा पावर। और ये होता है नॉन जीरो कांस्टेंट पॉलिनोमियल, इसमें ये कांस्टेंट जीरो नहीं हो सकता, इसलिए हम इसे नॉन जीरो कांस्टेंट बोलते हैं, तो यहाँ पर डिग्री जीरो। फिर नेक्स्ट वाला देखो, इसमें ये लीनियर पॉलिनोमियल है, इसको हम बोलते हैं लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है? इसका पावर कितना, इसका पावर कितना, हम्म कितना है इसका पावर? इसका पावर है वन, लीनियर है ना, डिग्री इधर देखो डिग्री वन है, तो डिग्री अगर वन है, ये जिस वेरिएबल में है एक्स पे, उसका जो कोफिशिएंट है ए, उसका यहाँ इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है देखो, वो जीरो नहीं होना चाहिए। उसके बाद ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है p x equals a x square plus b x plus c, इसमें जो डिग्री लिखा गया वो टू लिखा गया, और टू कहाँ पर है, टू इस एक्स में है, ठीक है, टू इस एक्स में है, और इसका जो कोफिशिएंट ए है उसके बारे में यहाँ क्या लिखा गया देखो, क्या लिखा है, वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्यूबिक पॉलिनोमियल में आते हैं, ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, क्यूबिक पॉलिनोमियल इस तरह लिखा जाता है p x is equal to a x cube plus b x square plus c x plus d. इसमें डिग्री थ्री बताया गया है, और थ्री कहाँ पर है, थ्री इस एक्स में है, और इस एक्स का कोफिशिएंट ए है, और इसके बारे में भी यहाँ पे बोला गया है कि वो जीरो नहीं हो सकता। तो बात को समझने की कोशिश करो, हाईएस्ट पावर जिस वेरिएबल में होता है उसका जो कोफिशिएंट है वो कभी जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। आप बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को देखो, उसका पावर यहाँ पे डिग्री, डिग्री यहाँ पे फोर बताया गया है, तो डिग्री फोर यहाँ पे है, और ये फोर जिस वेरिएबल पे उसके साथ जो कोफिशिएंट देख रहे हो ए, ये देख रहे हो ए, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है वो ए जीरो नहीं हो सकता। समझने की कोशिश कर रहे हो?
Yes sir.
हाईएस्ट पावर जिस पॉलिनोमियल में होता है, मतलब जिस वेरिएबल में हाईएस्ट पावर होता है उसका कोएफिशिएंट कभी जीरो नहीं हो सकता। तो अभी आप लोगों से मैंने, सब लोगों से मैंने ये सवाल पूछा तो सब लोगों ने जवाब अलग-अलग दिया। तो यहाँ पे जो सत्यजीत ने बोला फोर, ठीक है, सत्यजीत ने फोर बोला, ठीक है, और फिर बाकी सब लोग फाइव, पीयूष ने सिक्स बोला, ठीक है।
सर वो वापस आंसर दे। वही है।
अब जिन्होंने फाइव बोला वो ध्यान से देखो, ये फाइव जिस वेरिएबल में है उसका कोएफिशिएंट जीरो है, लेकिन मैंने अभी आपको दिखाया जो हाईएस्ट पावर जिस वेरिएबल पे होगा उसका कोएफिशिएंट कभी जीरो हो ही नहीं सकता। तो इसका मतलब अगर इसका कोएफिशिएंट जीरो है तो फिर हाईएस्ट पावर ये नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। तो आपको ये भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ भी वेरिएबल के साथ जीरो है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। अब देखो यहाँ पे x पे पावर फोर है और इसका जो कोएफिशिएंट है वो जीरो नहीं है, इसलिए हाईएस्ट पावर यहाँ पे फोर है, दैट्स व्हाई डिग्री फोर है, ठीक है। तो सज्जित, सत्यजीत ने सही आंसर दिया। समझ गए बात को? हम्म
हाँ सर।
Yes sir. Yes sir.
हम्म, ठीक है, ओके। आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लिया था मेरे साथ,
Yes sir.
ठीक है। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सवाल पूछा, find the value of polynomial if minus k is a zero of polynomial. ये क्वेश्चन थोड़ा सा हम्म, गलत है, ये क्वेश्चन थोड़ा करेक्शन करो आप लोग। Find the value of k, what is the value of k, ठीक है, what is the value of k in polynomial, in polynomial this, if minus one is the zero of the polynomial. अच्छा, क्या हमने last class zero of the polynomial को डिटेल में समझा? हम्म, जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल बताओ।
Zero of the polynomial आप लोगों का क्लियर है, मुझे जवाब दो।
Yes sir.
Yes.
एक मिनट, देखो <clears throat> जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल क्या होता है एक बार थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे कि एक्सरसाइज 2.2 में आओ, यहाँ पे सवाल पूछा आपसे find the value of the polynomial, आपसे वैल्यू पूछा गया find the value of the polynomial. ये जो पॉलिनोमियल है इसका वैल्यू पूछा है at x equals 0, at x equals minus one, at x equals 2, ऐसे। पॉलिनोमियल को एक बार मैं यहाँ पर पी एक्स करके डिफाइन कर लेता हूँ। P x equals five x minus four x square plus three, ठीक है। अब एट एक्स इक्वल 0 पे मैं पॉलिनोमियल का वैल्यू निकालता हूँ, तो हम क्या लिखेंगे, पी ऑफ 0, क्योंकि इस एक्स की जगह मुझे 0 डालना है क्योंकि एक्स का वैल्यू 0 दिया गया है, ठीक है। तो एक्स की जगह मैंने 0 डाला और फिर इस पॉलिनोमियल में जितना एक्स है उनमें भी मैं सेम 0 डालूँगा, एक्स का वैल्यू 0, क्योंकि हमें बोला गया एक्स इक्वल टू 0। ऐसे इसको सॉल्व करो, फाइव जीरो से जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, minus four into zero zero हो जाता है, बाकी बचता है थ्री प्लस थ्री। अच्छा मुझे ये बताओ, क्या मैं इस x के वैल्यू को, क्या इसे हम जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल बोल सकते हैं?
No sir.
नहीं बोल सकते।
No sir.
अब चलो इस पे ट्राई करते हैं। P of minus one, x equals minus one ना, तो ये जो आप x देख रहे हो ब्रैकेट के अंदर, इस x के जगह मैंने लिखा माइनस वन, क्योंकि x इक्वल्स माइनस वन बोला गया है। और यहाँ अगर आप इस x में माइनस वन डालते हो तो पॉलिनोमियल में मौजूद जितने x है उसमें भी माइनस वन डालना पड़ेगा। तो माइनस वन फिर four times minus one square plus three. अब सॉल्व करते हैं, five into minus one minus five minus four. अच्छा माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है? हम्म, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है, तो one into minus four is minus four और प्लस थ्री, तो minus five minus four minus nine minus nine के साथ प्लस थ्री करोगे तो माइनस सिक्स।
Sir one.
अच्छा बताओ, क्या ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है?
नहीं Sir.
No sir.
नहीं है।
No sir.
ठीक है, उसके बाद इसमें चेक करते हैं। ठीक है, क्या है x इक्वल्स टू तो मैं पॉलिनोमियल में टू डालता हूँ। ठीक है, तो five into two minus four two square plus three five two ज़ा टेन माइनस फोर टू का स्क्वायर फोर होता है फोर डाला हमने फोर फोर ज़ा सिक्सटीन यहाँ पे थ्री टेन और सिक्सटीन फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है ना तो ten minus sixteen minus six और यहाँ प्लस थ्री माइनस सिक्स और प्लस थ्री होता है माइनस थ्री। अच्छा क्या ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है?
No sir.
No sir.
नहीं सर।
ये भी नहीं है। तो फिर कब होता है zero of the polynomial?
No sir अगर इक्वेट करने पे जीरो मिले तब।
ओके मतलब ये जो रिज़ल्ट आ रहा है ये ज़ीरो नहीं है, इसलिए आप लोग बोल रहे हो कि ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं है, राइट?
Yes sir.
अच्छा तो ये भी ज़ीरो नहीं निकला, यहाँ भी ज़ीरो नहीं मिला, दैट्स वाई ये भी ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं है, एंड ये भी ज़ीरो नहीं मिला, दैट्स वाई ये भी ज़ीरो ऑफ़ द, तो ये रीजन है कि ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं है, राइट?
हाँ सर।
तो चलो यहाँ पे एक सम लेते हैं, मैं इसे लेता हूँ, इस पे ट्राई करते हैं। इन्होंने बोला वैल्यू निकालो P zero P one P two निकालो, इन्होंने ऐसा बोला है, ठीक है। ये हमारे पास कई सारे पॉलिनोमियल है, इन्होंने बोला find P zero P one P two of each of the following polynomials, इसमें सारे पॉलिनोमियल्स में हमें ये सारे वैल्यूज निकालने हैं। तो मैं वन पे एक बार निकालता हूँ, ठीक है, नंबर थ्री पे, नंबर थ्री पे हम निकालते हैं, तो पी ऑफ़ एक्स, तो एक्स पे मैं एक बार जीरो डालता हूँ, पी जीरो निकालता हूँ, तो क्या हो जाएगा जीरो क्यूब, जीरो क्यूब है जीरो। अच्छा उसके बाद पी वन हम निकालते हैं, पी वन, तो मैंने अगर यहाँ x में वन डाला तो इधर x में भी वन डालना होगा, तो x क्यूब मतलब one cube, one cube one होता है। फिर P2 डालते हैं, तो P2 डालने पर आ, अगर मैंने इस x में टू डाला, इस x में भी मुझे टू डालना पड़ेगा, टू क्यूब मतलब एट।
One. Two cube.
अच्छा बताओ इनमें से कोई भी एक जीरो पॉलिनोमियल है?
Two cube. Three.
सर पहला वाला।
Yes sir. P zero.
पहला वाला मतलब मतलब जीरो,
Number one.
P zero.
जीरो, तो ये zero is the x equal to zero is the zero of the polynomial, है ना, जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल,
हाँ सर।
Yes sir.
हम इसे जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल बोलेंगे। मतलब यहाँ फर्स्ट वाले में जो x का वैल्यू डाला हमने वो जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल है, ठीक है। चलो ऐसा एक टेस्ट और कर लेते हैं, इसमें टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास P0, P1, P2 ये हमें निकालना है, तो हम इस पॉलिनोमियल पे निकालते हैं, पहले P0 निकालते हैं, ठीक है। तो 0 माइनस वन और 0 plus one, zero minus one कितना होता है, माइनस वन, और 0 प्लस वन होता है प्लस वन, तो minus one into one minus one, ये जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल है।
नहीं सर।
नहीं सर।
नहीं है।
No sir.
अच्छा नेक्स्ट है पी वन वन पे निकालते हैं। ठीक है? तो वन माइनस वन फिर one plus one x plus one है तो one plus one one plus one ठीक है? अच्छा one minus one one minus one zero one plus one two zero
Zero.
zero.
two जा ज़ीरो तो ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है
Zero.
हाँ सर।
हाँ सर।
क्या चीज़?
Yes sir.
कौन सा value zero of the polynomial है?
P one.
P one.
P one.
P one नहीं पी वन नहीं ब्रैकेट के अंदर हमने क्या डाला वैल्यू
वन।
Sir one.
One.
वन तो ये one is the zero of the polynomial x equals one x के जगह हमने वन डाला ना, यहाँ x था, लेकिन हमने x के जगह डाला वन तो x equals one is the zero of the polynomial ठीक है? ऐसे। तो एक और वैल्यू है पी टू वो भी ट्राई करते हैं। पी टू तो टू माइनस वन फिर two plus one two minus one is one two plus one is three तो थ्री ज़ीरो नहीं आया। तो इसका मतलब ये भी ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं है। तो अभी आप लोग समझ गए ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल क्या होता है? हम्म?
हाँ सर।
Yes sir.
अच्छा मेरे को ये बताओ, मान लो एक पॉलिनोमियल है, कोई भी एनी पॉलिनोमियल ठीक है, कोई भी पॉलिनोमियल है ये एफ़ एक्स ठीक है, मैं इसमें एक वैल्यू डालता हूँ ए और ये जो वैल्यू है ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है is the zero of the polynomial ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है, ये मैंने आपको बोला, चलो, ठीक है, ये मैंने आपको बोल दिया कि ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल तो फिर ये बताओ एफ़ ऑफ़ ए कितना आएगा?
ज़ीरो.
क्या बात कर रहे हो, ज़ीरो आएगा। पीयूष कितना आएगा?
Sir हाँ ज़ीरो.
ज़ीरो आएगा। पीयूष ज़ीरो आएगा पक्का, बलक ज़ीरो आएगा।
ज़ीरो. Zero.
हम्म
हाँ सर।
तो इसका मतलब है x का वो वैल्यू जिसको पॉलिनोमियल में डालने पर value of the polynomial zero आता है। मतलब इस ज़ीरो को क्या बोला जाता है? ये ज़ीरो क्या है? क्या बोलते हैं ज़ीरो को? इस ज़ीरो को बोलते हैं, मैं बता देता हूँ, चिंता मत करो। इस ज़ीरो को बोलते हैं value of the polynomial, value of the polynomial, ठीक है। इस ज़ीरो को हम बोलेंगे zero value of the polynomial. और इस ए को क्या बोलेंगे जिसको डालने पर हमें value of the polynomial zero मिला है? इस ए को क्या बोलेंगे?
Zero of the polynomial.
Zero of the
Polynomial.
Polynomial.
अच्छा मान लो मान लो कोई वैल्यू मैंने डाला और मुझे ज़ीरो नहीं मिला तो तब इस ए को क्या बोलेंगे? मेरे को वैल्यू ऑफ़ द पॉलिनोमियल जो है वो ज़ीरो नहीं मिला, ठीक है? ये जो वैल्यू है वैल्यू ऑफ़ द पॉलीनोमियल मुझे ज़ीरो नहीं मिला नॉट इक्वल टू ज़ीरो तो इस ए को क्या बोलेंगे? तब बोलेंगे x equals a is not
Sir non zero of the polynomial.
is not the zero of the polynomial तब ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं होगा। ठीक है? जब ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल होगा तो वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल ज़ीरो आएगा और ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं होने पर value of the polynomial zero नहीं आएगा। ठीक है? बस इस बात को आप है ना दिमाग में एकदम अच्छी तरह से रख लो। देखो यहाँ पे मैंने आपको वर्कशीट में भी इंफॉर्मेशन को दिया हुआ, ये देखो आप about zero of the polynomial ये देखो, यहाँ देखो ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल के बारे में मैंने क्या बताया। और real number x equal zero is a zero of the polynomial f x if and only if f a is zero. मतलब ये जो x का वैल्यू a है, इसको हम ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल तभी बोलेंगे अगर इस a को इस x के जगह डालने पर वो मुझे ज़ीरो दे दे। मतलब ज़ीरो, ये जो ये जो है, ये वैल्यू ऑफ़ द पॉलिनोमियल मेरे को ज़ीरो मिल जाए। वैल्यू ऑफ़ द पॉलिनोमियल मेरे को ज़ीरो मिल जाए, ठीक है? तो x का कोई ऐसा वैल्यू जिसको डालने पर value of the polynomial zero मिल जाए, वैसे वैल्यू को ही ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल बोला जाता है। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है, अगर f ऑफ़ ए ज़ीरो है तभी हम a को ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल बोलेंगे। अगर f ऑफ़ ए ज़ीरो नहीं है तो हम a को ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल नहीं बोलेंगे। क्लियर हुआ? हम्म,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अच्छी तरह से समझ गए ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल? हम्म,
हाँ सर।
हाँ सर।
ठीक है, अब हम ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल पे ये सम करेंगे जो हम यहाँ देख रहे थे। कहाँ गया? ये रहा नंबर वन। ठीक है, क्वेश्चन को आप करेक्ट कर लो। What is the value of k in the polynomial, in the polynomial x square plus kx plus, sorry, 8x plus k if minus one is the zero of the polynomial. तो ये माइनस वन जो है ये ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है और हमारा ये पॉलिनोमियल है। मैं एक बार इस पॉलिनोमियल को कॉपी करता हूँ।
P of x is what? P of x x square minus eight x sorry plus eight x plus eight x
Plus के
और प्लस के माइनस के प्लस के ठीक है?
प्लस
और x equals minus वन हाँ
sir आपने माइनस लिखा है।
सर प्लस के
हाँ और x equals minus one ये जो माइनस वन ये माइनस वन क्या चीज़ है? Zero of the polynomial हाँ आ, तो since x equals minus one is the zero of the polynomial ठीक है पॉलिनोमियल तो फिर p of minus one मुझे कितना मिलेगा?
Polynomial.
हम्म
Sir zero.
Zero पक्का? अदिति क्या मिलेगा? P of minus one मुझे क्या मिलेगा?
zero
मतलब वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल कितना आना चाहिए? अगर x equals minus one is the zero of the polynomial तो वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल कितना आना चाहिए?
Zero
Piyush
zero
Palak
Zero.
Okay सब लोग ज़ीरो बोल रहे हो। तो ज़ीरो मिलेगा राइट सही बात है। वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल ज़ीरो मिलता है अगर आप zero of the polynomial use करते हो। अगर x equals minus one zero of the polynomial है तो फिर वो वैल्यू जब हम पॉलिनोमियल में डालेंगे तो वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल हमें ज़ीरो ही मिलता है। ठीक है? सही है? अच्छा तो p of one p of minus one हम क्या लिखेंगे? हमारा px क्या है वो देखो। ये हमारा px है। तो अगर ये px है तो p of minus one क्या मिलेगा? क्या मिलेगा? हम्म? माइनस वन का स्क्वायर फिर eight times minus one plus के, ये मिलेगा ना?
plus three minus one
तो ये चीज़ आप यहाँ p of minus one पर डाल दो। माइनस वन का square plus eight of minus one और प्लस के इक्वल्स ज़ीरो। ठीक है? अब इसे सॉल्व करो। माइनस वन का square minus one, eight into minus one is minus eight and plus k equal zero. उसके बाद minus one
Sir minus one का स्क्वायर वन.
हाँ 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 सॉरी ये वन है। आ, ये वन है माइनस वन का स्क्वायर वन है। तो वन और माइनस एट कितना? Minus seven plus k equal zero.
Minus seven.
तो के का वैल्यू plus seven तो ये रिज़ल्ट आ गया। तो ऐसा ही एक सम और करते हैं। ये देखो, अगला सम है क्वेश्चन नंबर सेवन इसमें x is equals minus one by three is a zero of the polynomial hmm इसमें zero of the polynomial minus one by three को बोला गया। ठीक है ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल ये हमारा पॉलिनोमियल है और इसमें एक आर्बिटरी कांस्टेंट है a ठीक है, बोला है find the value of a ठीक है तो हम एक बार पॉलिनोमियल को कॉपी करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट का वन ये सेवन था। आप एट का वन करते हैं हम। एट वन पॉलिनोमियल पॉलिनोमियल को पी एक्स लेते हैं। हाँ p x equals twenty seven x cube minus a x square फिर
Minus x plus three
minus x plus three और x equals minus कितना? Zero of the polynomial zero of the polynomial minus one by three minus one by three minus one by three is the zero of the polynomial is the zero of the polynomial तो अगर ये
One by three.
zero
ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल है तो फिर इसको अगर मैं px में अप्लाई करूँ, यहाँ अप्लाई करूँ मतलब इस x के जगह अगर मैं इस माइनस वन बाई थ्री को डाल दूँ तो मुझे वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल कितना मिलना चाहिए? कितना मिलना चाहिए पलक?
Zero.
Sir zero.
ज़ीरो मिलना चाहिए।
zero.
सत्यजीत, ज़ीरो मिलना चाहिए?
Yes sir.
Piyush,
Yes sir.
Zero मिलना चाहिए, क्योंकि हम क्या डाल रहे हैं ब्रैकेट के अंदर, इस x की जगह हम क्या डाल रहे हैं? हम्म zero Of the polynomial हम डाल रहे हैं, ठीक है।
Minus one by three.
जब आप x की जगह ज़ीरो ऑफ़ द पॉलिनोमियल डालते हो तो वैल्यू ऑफ़ पॉलिनोमियल हमें ज़ीरो मिलता है, ठीक है। तो अब p of minus one by three क्या होगा? देखो p of x अगर इतना है तो p of minus three क्या होगा? तो p of minus three जो भी होगा आप यहाँ लिखो, क्या होगा? जितने सारे, देखो इस x में अगर आपने माइनस वन बाई थ्री डाला तो पॉलिनोमियल में मौजूद जितने सारे x है सब में माइनस वन बाई थ्री डाल दो, ठीक है। तो हम डालते हैं ट्वेंटी सेवन, फिर x क्यूब है तो आप लिखोगे minus one by three cube, फिर आगे minus a x square, minus a x square, तो x के जगह minus one by three square, फिर माइनस एक्स तो minus minus one by three, ठीक है, फिर plus three plus three equals zero, ठीक है।
अच्छा अब हम इसे सॉल्व करते जाते हैं। ट्वेंटी सेवन अच्छा क्यूब करते हैं। माइनस का क्यूब कितना होता है? प्लस या minus?
Minus.
Minus.
Minus
Minus
One का क्यूब वन, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन। अच्छा माइनस ए माइनस का स्क्वायर कितना होता है?
प्लस।
plus.
प्लस, लिखने की ज़रूरत नहीं है। वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन।
one
अच्छा minus minus plus one by three और फिर प्लस थ्री इक्वल्स ज़ीरो।
A.
अच्छा अब ये ट्वेंटी सेवन और ये ट्वेंटी सेवन कैंसल्ड।